नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं स्वस्थ और आनंद से ही होंगे। आज tv9 Bharatvarsh के प्लेटफॉर्म पर आपके साथ ये मेरी पहली class है। मैं आपके दिमाग पर बोझ बिल्कुल नहीं डालने वाला हूं, कुछ हल्की फुल्की काम की बातें होंगी, बस ज़्यादा कुछ नहीं। अक्सर हम सब देखते आए हैं कि यूपी, बिहार समेत उत्तर भारत के राज्यों में बड़ी संख्या में युवा अफसर बनना चाहते हैं। अच्छी बात है, बनना भी चाहिए। आप में से कई के दिमाग में कुछ और बनने का सपना चल रहा होगा, लेकिन मम्मी पापा, दीदी भैया घेर कर आपको भी अफसर बनाने पर आमादा दिखते हैं। यही कारण है जब हाई स्कूल इंटर का रिजल्ट आता है तो यूपी बिहार के टॉपर बड़ी संख्या में अफसर बनकर ही देश की सेवा करना चाहते हैं। मैं भी चाहता हूं कि बड़ी संख्या में युवा अफसर बने, लेकिन इन बच्चों को इस उम्र तक तो यह भी नहीं पता होता कि आखिर ias बनने का रास्ता कहां से जाता है। असल में ये मम्मी पापा और आस पड़ोस की प्रेरणा होती है जब बिना जाने समझे युवा ias पीसीएस बनने के सपने बुनने लगता है। टॉपर हैं तो मीडिया भी पहुंच ही जाएगा, कैमरा दिखा नहीं तुरंत अफसर बनने के सपने हाजिर। सपने देखने चाहिए। हमारे राष्ट्रपति रहे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब कहा करते थे कि बड़े सपने देखो, लेकिन खुली आंखों से। वे खुली आंखों का कॉन्सेप्ट इसलिए लेकर आए क्योंकि उन्हें पता था कि हमारे यहाँ सपने खूब देखे जाते हैं, लेकिन उसे साकार करने के जो प्रयास होने चाहिए उसमें ईमानदारी कम होती है। कुछ तथ्य जान लेते हैं। हमारे देश में अखिल भारतीय सिविल सेवाओं के लिए हर साल वैकेंसी आती है। ये संख्या लंबे समय से हजार के आसपास होती है, 100-200 कम या ज़्यादा। Success Rate पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट, पॉइंट वन परसेंट है। इसी में ias, आईपीएस, आईएफएस, आईआरएस समेत करीब 2 दर्जन से ज़्यादा पदों पर भर्तियां की जाती हैं। इसके लिए हर साल लगभग 10 लाख से ऊपर युवा प्रीलिम के लिए फॉर्म भरते हैं। बड़ी संख्या में फॉर्म भरकर भूल भी जाते हैं। exam देने के लिए सेंटर पर नहीं पहुंचते। एक बड़ी संख्या ऐसे युवाओं की होती देखी जाती है जो प्रीलिम में यह जानने के लिए आते हैं कि आखिर ये होता क्या है। जो पहुंचते हैं उनमें से लगभग 1 लाख गंभीरता से पूरी तैयारी के साथ आते हैं। यही प्रीलिम पास भी कर पाते हैं, आगे बढ़कर मेंस तक पहुंचते हैं। अगर आपके मन में सपने आते हैं तो तय करिए कि हम पहले चरण में 1 लाख में शामिल होना है हमें, न कि शुरुआती कैटेगरी में रहना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो उसी अनुरूप तैयारी करेंगे, फिर 0.1% में शामिल होने की कोशिश करेंगे। मैं अपनी अगली class 1 लाख वाली कैटेगरी में शामिल होने की तमन्ना रखने वाले युवाओं के लिए करने वाला हूं। तब तक आप tv9 Bharatvarsh से जुड़े रहें। आपको TV nine Hindi dot com पर बहुत कुछ ऐसा मिलेगा जो अफसर बनने में मददगार होगा। मेरी class तो यहाँ होगी ही होगी। तो फिर मिलते हैं अगली class में। जय हिंद।